इटली की प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि भाई नो प्लेस फोर इसलाम इन यॉरप उसने बहुत बड़ी स्रेटमेंट दिये स्रेटमेंट क्यों दिया बताता चलू सौधी एरेविय के किंग ने कहा था कि आप हमें जगा तो इटली के अंदर हम अपने कोई मज़िद बनाना चाते हैं यॉरप के अंदर तो इटली की जो प्राइम मिनिस्टर है उसने ये स्रेटमेंट दी है मेलोनी ने इसके बारे में आपकी क्या रहा है क्यों हमारे इमेज डाउन डे बाइडे डाउन होता जा रहा मुसल्मानों का एक तो अपस में इतफाक नहीं है आप देख सकत है हमारी जो इंटरिशनल और्गनाइजेशन ऑफ इसलामी का है ओई सी ठीक है ये नहीं कुछ का रही तो आप जब तकर आपस में इतफाक पैदा नहीं करें तकर हम कुछ नहीं कर सकते हैं आप पूरे योरोप में चले जाएं पूरी दुनिया में चले जाएं मुसल्मान आ हम सारे अपस में इतफाक करके उनके लिए कोई नहीं कोई कुछ ऐसा काम करें कि वहां पे हमारे लिए मजजिदें बनवाई जाएं क्योंकि अब जैसे कोई एद वगारा आती हैं वहां पे लोग बहुत सारे मुसल्मान है तो वह अपनी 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 अबादत गामें जा टैरिरिस्ट है ठीक है वह जैसे अब देंखर अफगानिस्तान में जिस अब पीछे हाहला आप तालबान अूतर हकोभाना धैयी अब लिया पाकिस्देश कि पाकिस्तान का अपना नुकसान अपना पाकिस्तान का फ्यूचर है उसका प्रबाद करें अब जो बच्चे हैं जो अपनी बैंद भायों को स्कूल शोड़ने जाते हैं ठीक है अब वह उनको पकड़ लेंगे तो आपको मुल्क का मुस्तिक बिल्कून बनाएगा कि अगर आ दूसरे मुमाली के अंदर जाके क्या करेंगे उसके भाद आपने देखा डिवाएकमे की आपने निउस्सुनी होगी इस तरह की हम अपने अंदर से की चीजें की चीज़ें निकाल रहे थे पहले हम ग्रेली समय को पना दे तो एसे हैशे आपको नहीं लगता कि पहले हम ग् अब डेस पर निकलें अब वो और डेसे जब आ उसके है पाकिस्तान हें बिल्कुल एक्साइए बिल्कुल सही होगा है जिस तरह से आप देख रहे हैं कि मेलोनी के इस बयान के बाद के उसने कहा कि नो प्लेस फॉर इसलाम इन यॉरप क्या कहना चाहेंगे दुनिया के अंदर आपको नहीं लगता कि डे बैडे कोई अधर कंट्री के अंदर जिस तरह से आपने देखा तुरकी के अंदर मुसल्मा को जिस तरह हमारे मुसल्मान पर जलम करते हैं ठीक है वह बुड़ा समझते हैं कि मुसल्मान पता नहीं क्या है उनके निदे मुसल्मान के वैल्यू नहीं है तो ये काम ँपनी साई की भी जब के हमें हमारे मुलक में आसा नहीं होता। तो 만ुमय चितनी भी अक्लत ऐते हैं अक्लतों को ब dobrाबर के हुरुक को दीन होती है। वहां बेभी हमें कोई ऐसा कदम नहीं हमें एक ये इसके लाव उटत कर लेखे हमारे प्राइम मिनिस्टर का का में उनका काम में जाएं के अपने वाद उठेये के हमारे लिए कुई आसा काम किया जैंगे मिसलमान मुमालिक में रहा रहे उनके लिए मसाजित अमिर करवाई जाए दूसरी तरफ अगर मैं बात करू लेते हिंदों को किसी पर कंट्रिक अगर यूटे का प्रम मिनिस्टर हाज हिंदू हाई रिशिशन वहाँ पर आप देखेंगे हिंदू को प्राइवर्टी दी जाती अज इतना मतलब के डिस्करच क्यों किया जाता है अब बात ये कि वो लोग मुसल्मानों से डरते हैं जो असल बात है जब आप देखें कि मुसल्मान जब कठे है ना तब हमने सदियों पूरे मुलकों पूरी दुनिया भी हुकूमत की है सिकंदर आजम मुसल्मान था आदी दुनिया फता की उसने ठीक है वह दरसल बात ये कि गदार आपके मुसल्मानों के अंदर से निकलते हैं ऐसे थोड़ी ना मीर सादिक मीर जाफरीन की बाते होती है गदार जब तक हमारे कौम से हमारे मुसल्मानों से खत्म नहीं होंगे क्या आप समयते हैं कि यह जितने भी दुनिया के अंदर साइशे हो रही हैं सब मुसल्मानों को गिराने के लिए साइशे हो बिलकुल ऐसी बात है मुसल्मानों को गिराना चाहते हैं और मुसल्मान भी ऐसे हैं कि अपस मितहाद करने के वज़ए एक दूसरे के खिलाफ हो र हैं हर चीज़ के इंदर जा करैंगा इक्स ट्रीमस सोगते हैं कि की पाइं पर पाकिस्तान के अंदर किसी चर्च बनता नह eyebrow कॉछ यहां पर बने यहां पर कोई मंदिर बने आप बने देंगे बिल्कुल बिल्कुल अपने देंगे आप इजादत देंगे बेशे क्योंकि इसलामी जमूरिया पाकिस्ताइए यहां पर काईद आदम ने जब यह बनाया था तब उन्हों ने एक बात की थी कि यहां मुसल्मान हो हन्दू और क्रिस्टिन होसाब को यहां पे सब की अज़ाद है और आपको अपनी अबादत गाहों में जाने की ज़ादत्प exagger झाला ऐ अब अब कि आप पती है आपके मुलक में एक हाली मुसल्मा 5000 नहीं है आपकेम रिलीजन्स के यह जो रिलिजेंस यह भी है तो सब को ब्राबर में अजादी का हक है आगर आप भूद भी अजादी मांगते हैं दूसरी कंट्री में जाके तो जो लोग आपकी कंट्री में लेड़ा है उनको भी अजादी देना बहुत प्यारी बात कि आमने तैंक यू सो मच प्यारे प्रिंस ऐड़ा है नीयूसर ने क्यों बहुत जादा वारेल हो रही है इटली की प्रैम मिनिस्टर सहिबानी चाहिए जो इसलाम है उसकी कोई जगानी इटली के अंदर ये बयान क्यों दिया है वह बताता है कि हमारे प्रिंस सल्मान ने का था कि हम वहां पर एक मदरसा खोलना चाहते हैं तो इसके परक्स उन्हों ने यह बयान दिया कि भाई इसलाम की कोई जगा नहीं है सर इतनी नफरत क्यों होगी हम से दुनिया को अगर आप देखेंगे तो अमेरिका के अंदर भी वीजा लगवाते वे जाने लगे तो पाकिस्तानी मुसल्मान कोई भी है तो इसको बोड़ा चेक किया जाता है तो दुनिया के अंदर हमारी तुम था मुड़ा कोई दुनिया का कि बाजी अब लगए दुनिया का कि आप जाता है कि अजिए के अघ्टा भी और तो थी वर्ड इसलाम की लिए प्लेट पर शुटों कोई दुनिया का एज जानकों मुसल्मान की जो तालिमात है वह अपने स्कूल अपने श्कोल फ़ाड के मताबक अमल करते हैं और दुनिया का कोई खिता ऐसा नहीं है जिस पे वो exist नहीं कर रहे हैं या मुसल्मान मुझूद नहीं है लहाजा इसलाम को या मुसल्मानों को किसी कोई खत्रा नहीं है बलके जो यह ऐसी बात नहीं है हिटली में भी उनके सिर्फ जो है ना उसका जो स्टेटमेंट है टैलियन प्राइमनिस्टर का उसको कंडेमी किया जा सकता है कि यह जो डिमॉक्रेटिक स्पिर्ट है यह फंडमेंटल राइट्स के हवाले से जो बात होती है उस हवाले से यह जो स्टेटमेंट है और बाकी जो आप कहरे हैं सलमान जो वली एहद है उन्होंने को बयान दिया कि हम मदरसा खोला जाते हैं तो मैं इतली में बहुत सारे मदारस रिलिजिस इंस्ट्यूशन भी है युनिवर्स्टी भी है वो एक्जिस्ट कर रही है तो यह मेरा ख्याल में कुछ मिस्कांसेप्श कुछ मिश्ट्राइब कर काम देख कुछी इसा और जो युवर्प के अंदर हिंदू अभी प्रायम मिनिसर है रिशी संक दूसरी तरफ हिंदू को वैलकम किया जा रहा है हर तरफ से क्रिश्ट्राइब के लिए यतना जिये जितने मुसल्मानों के लिए रिस्ट्रेक्शन और मुश्किलात की गई है। जितने मुसल्मानों ने हमेशा दूसरी जो नेशन्स हैं दूसरे सेट्स हैं उनके लिए सॉलिडेरिटी का मुझारा की है और उमीद यही रखनी चाहिए कि दूसरे कंट्री भी जो हैं वो टो वर्ड मुसलिम जो है वो एक बैटर कॉंसेप्ट के साथ एक सिवलाइस्ट मैनर के साथ आएंगे उनको आना चाहिए हम अपने थोड़े से कंtr tallest के बारे में बाटित कर लेते हैं हमारी मोलक से भी हमारे जो पाकिस्तानी है इनका बाइकोट पाकिस्तान का बाइकोट तुर्की ने भी किया बहुत सारी मीड़व इस ने भी हमारा बैकॉट कि हमाई वीजा नहीं परवाइड कर रहे हमारे लोग जहां भी जाते हैं वो उनका कहना ही है कि यहां पर बिकारी बनते हैं और क्रिमिनल अक्टिविटीस में पाकिसानी पाटिसिपेट करते हैं तो इसके बारे में आपकी क्या रहा है मैं समझता हूँ कि वर्ल लेवल पे ना बहुत सारे मुबाले के लोग भी ऐसी क्रिमिनल अक्टिविटीस में इन्वाल्व होते हैं और हमें अपने कंट्री को प्रेजिडिस नहीं करना चाहिए अलहम दोला यह बहुत अच्छा मुलक है यहां के रहाशी बहुत अच्छे हैं कुछ चोटी मोटी लिमिटेशन होती हैं वो वक्त के साथ साथ दूर हो जाती हैं ऐसा कोई इशू नहीं है तुर्की के साथ और दीगर जो कंट्रीज है ना उनके साथ पाकिस्तान के बहुत अच्छे रिलेशन है और इस वकर मैं मासरवाई इसराइल का बाइकाट है या इ हमारे अंदर इन्वेस्मेंट करने क्यों नहीं आता को हमारे साथ रिलेशन इस तरह के क्यों नहीं बिल्ड करता कि हम उनको कोई चीज़ें एक्सपोर्ट करें या इसके लिए कि हमें अपने मुल्क में मौशी आलात को बेतर मिनाना होगा अपनी जो एकनॉमिक्स की पॉलि अमीदे बहार रख ठीक है ना वैसे तो वह एक परोड़ी भी की हुई है जमीर जाफरी सामने के बनते तो तेरे चार हैं फिल हाल दो रख पवस्ता रह शेजर से उमीदे बहार रख तो हमें होफूर रहना चाहिए फोर आल्ली बैस्ट बिकॉस वी आर पकिस्तानी इस क्या करते हैं मैं सरगारी मुलाजम हूँ यारेजिया हूँ सर बात करने का आप से परपस है कि अभी जो इटली की प्राइम मिनिस्टर है सर उन्होंने कहा है कि नो प्लेस कोई जगा नहीं है इटली के अंदर मुस्लमानों के लिए तो क्या कहना चाहेंगे आपके सौदी अ तो इसके मैं पाकिस्तानी के क्या रहा है बाइब ये तो अब सौदी अरब के बाशों के लिए लिए लमा फिक्रिया है कि वो इतने खुले दिलों के साथ इसराहिल जोदी काफरों को अपने मुलकों में जगा दे रहे हैं तो इनको दिलों में जगा नहीं है ये कुरान ने फैसला किया हुआ है, कि ये हमारे दोस्त नहीं हो सकते, बाद ये है कि इनको आप जागने का वकत है, ये अपने आप में तफ़ाक इदाद पैदा करें, मुसल्मानों में एक आओ, इन्शाला फिर वैलियो होगी, और एक दिन इसलाम का बोल बाला होगा, इन्शाला ताला। अबर इसलाम साथ रहमत ल्ला ने फरमाया है, पाकिस्तान जो है एक मुसल्मान मुलेक है, और यहां कलीतों के लिए भी वही खुले दिल है, ये मुसल्मानों का दिल है, जो कलीतों को गले लगाते हैं, भाई, ये बाद सोचने की है, हमें इतफाक पैदा होना चाहिए है, बनाने कोई बाद नी देखे, अर फिरके को अबाद करने की जादत है, लेकिन रूल एंड रैकुलेशन के अंदर रहे के, ठीक है, बाद ये है कि उनके दिल खराब है, हमारे दिल खुले है, मुसल्मानों के, हमने मेचा जादत दी है, गले लगाया है, और हमारा इसलाम जो क्या करते हैं, मैं काफी मिलाद हूँ, अच्छा जबर्दस हो गया, सर बात करने का परपस है कि अभी इटली की वजिराजमा का एक बहुत बड़ा बयान वाइरल हो रहा है, उन्होंने कहा है कि इटली के अंदर इसलाम के लिए कोई जगा नहीं है, हमारे प्रिंस सौधी ए पहले वो तबली की जाए वहाँ जाकर और उनको बताया जाए, अगर उनके समझ में आ जाए तो अच्छी बात है, अगर ना आये तो फिर उनकी अपनी मर्दी है कि उनकी जगह है, उनका साब कुछ है, तो मालक है वो, मतलब कि वहाँ पर बनने नहीं देंगे हमारा मदर्स तो क्या आप यहाँ पर उनका मंदिर बनने देंगे या चर्च, नहीं हमारा सिलाम जो अगजास नहीं देता तो नहीं बनेगा न यह वाला, अगर उनका कोई हिंदू यहाँ पर आका कहेगा कि मैं मंदिर बनाना चाहता हूं पाकिस्तान के अंदर इसलामी जमूरिया पाकि सानी क्या कहता है इस बारे में